नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज 26 फरवरी 2022 की हिमाचल प्रदेश की आज की 20 फटाफट ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर अंत तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आज की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। स्वास्थ्य विभाग का दावा, हिमाचल में पंद्रह हज़ार लोग कैंसर से जो है पीड़ित। तो स्वास्थ्य विभाग का कहना है कि जिला अस्पतालों में दस कैंसर देखभाल इकाइयाँ स्थापित की गई है। इनमें ऑन्कोलॉजिस्ट व विशेषज्ञों के मार्गदर्शन और टेली परामर्श के तहत कैंसर जांच सुविधाएं, आईईसी और कीमोथेरेपी उपलब्ध हैं। भारत श्रीलंका टी ट्वेंटी धर्मशाला में चार साल बाद अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच आज, बारिश की आशंका से जो है दर्शक फिर मायूस। तो एचपीसीए के सचिव सुमित कुमार ने बताया कि धर्मशाला स्टेडियम में अब तक टी ट्वेंटी, वनडे और टेस्ट मैचों को मिलाकर सतारह अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले जा चुके हैं। दस दो हज़ार दस से 2013 तक आईपीएल के नौ मैच भी यहाँ हो चुके हैं। भारत श्रीलंका टी ट्वेंटी धर्मशाला में बोलता है रोहित शर्मा का बल्ला, दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ जो है जड़ चुके हैं शतक। तो 2015 में साउथ अफ्रीका के खिलाफ टी ट्वेंटी मैच में रोहित कोहली ने दूसरे विकेट के लिए एक सौ अठतीस रन की साझेदारी की थी। बांग्लादेश के जो है तमीम इकबाल के नाम 60 गेंदों में सबसे तेज शतक बनाने का रिकॉर्ड दर्ज है। शिक्षा मंत्री बोले, सौ विद्यार्थियों से कम संख्या वाले स्कूलों में क्लस्टर बनाकर होगी शारीरिक शिक्षक भर्ती। तो शिक्षा मंत्री ने बताया कि सरकार ने शारीरिक शिक्षकों के रिक्त 870 पद भरने का फैसला लिया था। भर्ती प्रक्रिया शुरू होने से पहले कुछ अभ्यर्थी हाईकोर्ट पहुंच गए। कोर्ट से भर्ती प्रक्रिया पर स्थगन आदेश दिए गए हैं। कोर्ट के फैसले के बाद ये पद भरे जाएंगे। शादी की तैयारियां पूरी, राजस्थान की शीतल वर्मा के साथ सात फेरे लेंगे हिमाचल के क्रिकेटर अंकुश बैंस। तो अंकुश अंडर 90 विश्व कप में जो है भारतीय टीम के सदस्य भी रह चुके हैं। इसी टीम में दीपक हुड्डा भी शामिल थे। हुड्डा और अंकुश अच्छे दोस्त हैं। ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि इस शादी में दीपक हुड्डा में हुड्डा भी जो है शामिल होंगे। हिमाचल डेढ़ लाख पेंशनरों की दो दशमलव सत्तावन फीसदी बढ़ेगी पेंशन, फॉर्मूला तय, महंगाई राहत इकतीस फीसदी मिलेगी। तो प्रदेश में करीब डेढ़ लाख पेंशनरों को बढ़ी हुई पेंशन देने का फार्मूला तय हो गया है। राज्य सरकार के वित्त विभाग ने गुरुवार को इस संबंध में कार्यालय आदेश जारी किए हैं। महंगाई राहत को भी कर्मचारियों को दिए जाने वाले महंगाई भत्ते की तर्ज पर कर्मचारियों की तर्ज पर जो है इकतीस फीसदी जो है दिया जाएगा।
शिमला आभूषण कारोबारी दंपति को बंधक बनाकर लूट की, लाखों की लूट, नौकर ने चार बदमाशों के साथ दिया वारदात को अंजाम। तो नौकर समेत चार बदमाशों ने घर में घुसकर एक दंपति पर हमला किया और घर में रखी नकदी और जेवर लूटकर फरार हो गए। सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुँची। पुलिस के मुताबिक घटना छोटा शिमला थाना क्षेत्र में ज्वेलर्स परवीन खन्ना के घर पेश आई। वतन वापसी यूक्रेन से रोमानिया पहुँचे हिमाचल के 150 विद्यार्थी अभिभावकों ने ली राहत की सांस। तो शुक्रवार को पश्चिमी यूक्रेन के बुकोवेनियन स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले भारत के करीब 2000 प्रशिक्षु डॉक्टरों को सुरक्षित रोमानिया बॉर्डर पर पहुँचाया गया। इनमें प्रदेश के करीब 150 प्रशिक्षु डॉक्टर जो है शामिल हैं। हिमाचल हाईकोर्ट उनतीस मार्च तक परिवहन अपीलीय न्यायाधिकरण स्थापित करने के निर्देश। तो हाईकोर्ट ने पहले एक महीने के भीतर यह न्यायाधिकरण स्थापित करने को कहा था, लेकिन एक माह बीत जाने पर भी सरकार इसे स्थापित नहीं कर पाई। हिमाचल विधानसभा सत्र सदन में देरी से पहुँचने पर जो है मंत्री को विपक्ष ने नहीं बोलने दिया। तो भोजन काल के बाद सदन में देरी से पहुँचने पर जो है वन मंत्री राकेश पठानिया को विपक्ष ने बोलने नहीं दिया। नियम का हवाला देकर उन्हें सीट पर बैठने पर जो है विवश कर दिया। एमसी धर्मशाला बजट, होटल कारोबारियों को प्रॉपर्टी टैक्स में रियायत, ऑनलाइन होंगी निगम की सभी सेवाएँ। एमसी शिमला बजट, शिमला शहर में जो है बनेंगी सताईस पार्किंग, ग्रीन टैक्स भी वसूलेगी, वसूलेगा निगम, हर वार्ड में एंबुलेंस रोड जाने बड़ी घोषणाएँ। तो महापौर सत्या कौंडल ने शुक्रवार को भाजपा शासित नगर निगम शिमला का पांचवा और आखिरी बजट पेश किया। बजट में स्मार्ट सिटी के पैसों के सहारे शहरवासियों को सुविधाएँ देने के सपने दिखाए गए हैं। बजट घोषणा में ज़्यादातर बड़े प्रोजेक्ट स्मार्ट सिटी मिशन के पैसों पर आधारित हैं। उन्नीस दवाइयों के रेट चेंज, राष्ट्रीय औषधि मूल्य निर्धारण प्राधिकरण ने दवाइयों की कीमतों में किया संशोधन। तो राष्ट्रीय औषधि मूल्य निर्धारण प्राधिकरण ने जो है उन्नीस आवश्यक दवाओं की कीमतों में संशोधन किया है। अब मंडी के साथ ऊना भी पालेगा कड़कनाथ जलग्राम में पोल्ट्री फार्म में रखे जाएँगे करीब 200 मुर्गे मुर्गियाँ। तस्वीरें जो है आप देख सकते हैं। हिजाब विवाद पर सुनवाई पूरी, फैसला सुरक्षित। तो शिक्षण संस्थानों में हिजाब पहनने को लेकर जारी विवाद के बीच कर्नाटक उच्च न्यायालय ने जो है शुक्रवार को मामले से जुड़ी सभी याचिकाओं पर सुनवाई पूरी कर ली। इसके साथ ही हाईकोर्ट की पूर्ण पीठ ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। टीजीटी को ग्रेड पे के आधार पर मिले स्केल। तो वर्ष 2012 के ग्रेड पे के आधार पर ही टीजीटी के उचित स्केल प्रदान किया जाए। टीजीटी कला संघ इस समय जो है टीजीटी शिक्षकों को दिए गए छत्तीस सौ ग्रेड पे में संशोधन चाहता है।
सीएम को सौंपा दो दशमलव इक्यावन लाख का जो है चेक। तो हिमाचल प्रदेश लोक निर्माण विभाग के इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रैक्टर वेलफेयर एसोसिएशन ने मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को दो दशमलव इक्यावन लाख रुपए का चेक जो है भेंट किया। हिमाचल में कोरोना से एक मरीज़ की मौत, एक सौ उनचास जो है नए संक्रमित केस जो है आए हैं। कार सवार तीन लोगों से पकड़ी चरस की खेप, चूरा पोस्त के साथ बाइक सवार गिरफ़्तार। बिलासपुर से न्यूज़ है कि बिलासपुर पुलिस ने दो अलग अलग मामलों में तीन लोगों से चरस व एक व्यक्ति से चूरा पोस्त की खेप जो है पकड़ी है। नगर निगम शिमला का दो दस, दो सौ चौबीस दशमलव चार एक करोड़ का बजट पेश, ना कोई योजना, नई योजना ना बढ़ा टैक्स। शिमला में कांग्रेस एमएलए अनिरुद्ध सिंह के साथ पुलिस जवान ने की बदसलूकी, एसपी के पास पहुँची शिकायत। आसमानी बिजली गिरने से पति की मौके पर मौत, पत्नी बाल बाल जो है बची। तस्वीर जो है आप देख सकते हैं। धीरा से न्यूज़ है कि धीरा उपमंडल की ग्राम पंचायत धारना के गाँव अलसा में गत शाम आसमानी बिजली गिरने से एक व्यक्ति की जो है मौत हो गई। 110 किलोमीटर पैदल यात्रा कर जो है शिवरात्रि में पहुँचेंगे देव मगरू महादेव। तस्वीर जो है आप देख सकते हैं। मनाली वोल्वो बस स्टैंड के पास ब्यास नदी से शव बरामद, पुलिस शनाख्त में जो है जुटे। तस्वीर जो है आप देख सकते हैं। अब कॉरपोरेट सेक्टर में रिटायरीज कोऑर्डिनेशन कमेटी ने दी परिवार सहित शिमला कोच की धमकी। सोलन शिमला हाईवे पर जो है सलोगड़ा के पास दर की पहाड़ी मलबे की चपेट में आने से बाल बाल बचे वाहन। तो दोस्तों ये थी 26 फरवरी 2022 की हिमाचल प्रदेश की आज की जो है सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।